सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? गाइस मैं आज आप सभी के लिए यहाँ पे HDFC Bank की तरफ से जॉब वैकेंसी की अपडेट लेके आ चुका हूँ। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख ही पा रहे हैं HDFC Bank Recruitment 2022। हाँ गाइस, यहाँ पे HDFC Bank में 2022 के लिए रिक्रूटमेंट निकल के आ चुकी है, जॉब वैकेंसीज की अपडेट्स निकल के आ चुकी है। और जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख ही पा रहे हैं फ्रेशर्स एंड एक्सपीरियंस्ड। हाँ गाइस, यहाँ पे फ्रेशर्स लोगों के लिए भी वैकेंसी है और यहाँ पे एक्सपीरियंस पर्सन के लिए भी वैकेंसी है। यहाँ पे हर किसी के लिए वैकेंसीज निकल के आ चुकी है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे लगभग बारह हजार पाँच सौ इक्यावन वैकेंसीज निकल के आ चुकी है। आप लोग यहाँ पे बहुत ही आसानी से आवेदन कर पाएंगे और बहुत ही आसानी से जॉब प्राप्त कर सकते हैं। सो गाइस, आप लोगों से बस ये रिक्वेस्ट रहेगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, हर एक चीज को बारीकी से समझिएगा, एक भी स्टेप को मिस मत कीजिएगा, तभी यहाँ पे आप लोग आवेदन कीजिएगा। आधी अधूरी जानकारी लेकर आवेदन मत कीजिएगा। गाइस, यहाँ पे आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट में भी देख सकते हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बारह हजार पाँच सौ इक्यावन वैकेंसीज निकल के आ चुकी है। यहाँ पे आप लोगों के लिए बहुत सारी अलग अलग कैटेगरी की वैकेंसीज निकल के आ चुकी है और आपको अपने निकटतम शहर में ही जॉब मिल जाएगी, क्योंकि यहाँ पे लगभग भारतवर्ष के हर एक सिटीज में जॉब निकल के आ चुकी है। हर एक सिटीज में यहाँ पे वैकेंसीज निकल के आ चुकी है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं नोएडा में भी है, यहाँ पे आप लोग जैसे कि देख पा रहे हैं नासिक में भी है, बेंगलुरु में भी है, कन्नूर में भी है। हर जगह के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकल के आ चुकी है। अलग अलग कैटेगरी की वैकेंसीज अलग अलग लोकेशंस के लिए आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। बहुत सारी वैकेंसीज है, आप लोग यहाँ पे बहुत ही आसानी से आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे कम पढ़े लिखे लोगों से लेकर ज्यादा पढ़े लिखे तक हर किसी के लिए वैकेंसीज अवेलेबल है। दसवीं पास से लेकर ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन हर कोई यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। हर किसी के लिए वैकेंसीज अवेलेबल है। सो गाइस, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख ही पा रहे हैं HDFC Bank में बहुत कर्मचारी चाहिए। हाँ गाइस, यहाँ पे HDFC Bank में बहुत सारे कर्मचारियों की आवश्यकता निकल के आ चुकी है, बहुत सारी वैकेंसियां निकल के आ चुकी है। यहाँ पे काम सिर्फ आपको आठ घंटे का करना होगा, आठ घंटे का ड्यूटी आवर रहेगा। मेल फीमेल महिला पुरुष सभी यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। और सैलरी यहाँ पे आप लोग जो देख रहे हैं पैंतीस हजार। गाइस, ये बस एक अनुमानिक और एक्सपेक्टेड सैलरी बताया गया है, क्योंकि गाइस यहाँ पे बहुत सारी अलग अलग कैटेगरी की वैकेंसी है और अलग अलग पदों के लिए अलग अलग सैलरीज आप लोग को देखने को मिल जाएगी। डायरेक्ट ज्वाइनिंग गाइस यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। हाँ गाइस, यहाँ पे आप लोगों को डायरेक्ट ज्वाइनिंग भी देखने को मिल जाएगी। ये आपके लिए बहुत ही बढ़िया और सुनहरा मौका निकल के आ चुकी है। सो गाइस, अगर आप लोग यहाँ पे HDFC Bank में जॉब पाना चाहते हैं तो आप लोगों से बस ये रिक्वेस्ट रहेगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, एक भी स्टेप को मिस मत कीजिएगा, हर एक चीज को बारीकी से समझिएगा, तभी यहाँ पे आवेदन कीजिएगा। यहाँ पे आप लोगों को आधी अधूरी जानकारी लेकर आवेदन नहीं करना है, आप लोगों की जॉब नहीं लगेगी। ये आपके लिए बहुत ही बढ़िया मौका है, क्योंकि गाइस यहाँ पे कम पढ़े लिखे लोगों से लेकर ज्यादा पढ़े लिखे तक हर किसी के लिए वैकेंसीज अवेलेबल है। यहाँ पे टोटल बारह हजार पाँच सौ इक्यावन वैकेंसीज जो है निकल के आ चुकी है। आप लोग यहाँ पे बहुत ही आसानी से जॉब प्राप्त कर सकते हैं। और जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख ही पा रहे हैं, आपको अपने शहर में ही काम मिल जाएगी। हाँ गाइस, यहाँ पे आपको अपने शहर में ही HDFC Bank में काम मिलने वाली है। आप लोग यहाँ पे जो है बहुत ही आसानी से जॉब प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट था, क्योंकि देखिए वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है, हम लोग ढूंढ ढूंढ के आपके लिए ऐसी वाली जॉब वैकेंसीज के अपडेट्स लेके आते हैं जिससे आपका बेरोजगारी दूर हो पाए। सो दोस्तों, हमारी इस छोटी सी मेहनत, छोटी सी कोशिश के लिए आप लोग बस इस वीडियो को एक लाइक कर देना, और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर देना, साथ वाले नोटिफिकेशन बेल में ऑल बटन को प्रेस कर देना। ऐसे ही बढ़िया बढ़िया जॉब रिलेटेड वीडियो सबसे पहले पाने के लिए और अपनी जॉब पाने की संभावना बढ़ाने के लिए। सो, चलिए गाइस यहाँ पे अभी ज़्यादा देर न करते हुए पहले हम लोग देख लेंगे जॉब की पूरा डिटेल्स। इसके बाद यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं कि कैसे आवेदन करना है, कैसे फॉर्म फिलअप करना है। तो गाइस जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं HDFC Bank Recruitment 2022 apply online for 12,551 multiple post. हाँ गाइस यहाँ पे आप लोगों को जो है अलग अलग कैटेगरी की 12,000 से ज़्यादा वैकेंसीज देखने को मिल जाएगी। HDFC Bank में यहाँ पे आप लोग को रिक्रूटमेंट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप लोग नीचे जाएंगे तो आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगी शॉर्ट इन्फॉर्मेशन। तो गाइस यहाँ पे आप लोग शॉर्ट इन्फॉर्मेशन को भी पढ़ लीजिएगा, यह भी बहुत ही जरूरी पार्ट है। यहाँ पे आप लोग शॉर्टली इस रिक्रूटमेंट के विषय में पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग इंटरव्यू के लिए बहुत सारे सवाल के उत्तर को जो है यहाँ पे पा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है HDFC Bank Limited is an Indian banking and financial service company headquarter is situated in Mumbai. हाँ गाइस यहाँ पे आप लोग जैसे कि देख पा रहे हैं मुंबई में इसका जो है हेडक्वार्टर सिचुएटेड है। तो गाइस ये सब यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आप लोग पढ़ सकते हैं, ये सब यहाँ पे बहुत ही जरूरी पार्ट है इंटरव्यू के लिए। अभी यहाँ पे आप लोग नीचे जाएंगे तो नीचे आप लोग को देखने को मिल जाएगी HDFC Bank Recruitment 2022 detailed information. हाँ गाइस यहाँ पे अभी हम लोग हर एक इन्फॉर्मेशन को डिटेल्स में देखने वाले हैं कि यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन का पूरा नाम क्या है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं HDFC Bank Limited है ऑर्गेनाइजेशन का पूरा नाम। इसके बाद यहाँ पे आप लोग नीचे जाएंगे तो आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगी एप्लीकेशन मोड। हर एक चीज यहाँ पे जो है आप लोग को देखने को मिल जाएगी। जैसे कि यहाँ पे पोस्ट नेम क्या क्या निकल के आ चुके हैं, अदर डिटेल्स भी यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं। हर एक चीज यहाँ पे हम लोग देख लेंगे, लोकेशन वगैरह यहाँ पे कौन से कौन से लोकेशन के लिए क्या क्या वैकेंसीज निकल के आ चुकी है। इससे पहले गाइस आप लोगों से एक शिकायत था, आप लोग पूरा वीडियो नहीं देख के आधी अधूरी जानकारी लेकर आवेदन करते हैं, इसी वजह से आपका जॉब नहीं लग पाता है। सो दोस्तों आप लोगों से बस ये रिक्वेस्ट रहेगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, हर एक चीज को बारीकी से समझिएगा, एक भी स्टेप को मिस मत कीजिएगा। आधी अधूरी जानकारी लेकर गाइस यहाँ पे आप लोग आवेदन मत कीजिएगा, आप लोगों की जॉब नहीं लगेगी। क्योंकि आपके जानकारी के लिए मैं यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे अभी हमारे भारत देश में बहुत ज़्यादा कंपटीशन बढ़ चुका है, बहुत सारे लोग बेरोजगार हो चुके हैं। इसी वजह से यहाँ पे क्या हुआ है, कैंडिडेट्स के तुलना में वैकेंसी कम आती है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको जो तरीका दिखाऊंगा, आप लोग अगर उसी तरीका से आवेदन करते हैं तभी आप लोग को यहाँ पे जॉब पाने की चांसेस जो है बढ़ जाएगी, बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे जो एप्लीकेशन मोड क्या होने वाला है, तो यहाँ पे आप लोगों को ऑनलाइन मोड में आवेदन करना है, कोई भी फीस वगैरह पे नहीं करना है। Hundred percent free to apply in this company. हाँ गाइस यहाँ पे आप लोग को HDFC Bank में आवेदन करने के लिए कोई भी पैसा वगैरह पे नहीं करना है। सो गाइस यहाँ पे आप लोगों को जॉब पाने के लिए कभी भी किसी को पैसा पे नहीं करना है, क्योंकि jobvalley आपके लिए जितनी भी जॉब वैकेंसीज के अपडेट्स लेके आता है, हर एक वैकेंसी में आप लोग को बिल्कुल फ्री और निःशुल्क में ही आवेदन करना होता है। और गाइज यहाँ पे आप लोगों को एक चेतावनी देना था, नीचे कमेंट बॉक्स में अपना नंबर वगैरह भूल से भी मत लिखिएगा, क्योंकि देखिए कमेंट्स हर किसी के पास विजिबल होता है, फ्रॉड लोग भी आपके कमेंट्स पढ़ सकते हैं और आपके साथ फ्रॉड कर सकते हैं। और आजकल कुछ फ्रॉड लोग ऐसा भी करते हैं, अपने डीपी वगैरह में नंबर लगा के आप लोगों को कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करते हैं, बोलते हैं कि हमारा नंबर है, हम लोग फलाना कंपनी से बोल रहे हैं, हमें फ़ोन कीजिए, हम आपका जॉब लगवा देंगे। तो गाइज इन लोगों के झांसे में मत आइएगा, ये लोग आपसे पैसा लूट लेंगे। jobvalley आप लोगों को कभी भी कमेंट बॉक्स में कोई भी कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह प्रोवाइड नहीं करता है, इस बात को आप लोग अच्छी तरह से दिमाग पे बैठा लीजिए। तो अभी यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं post name and other details, जैसे कि लोकेशन वगैरह। तो यहाँ पे अभी हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे सेल्स मैनेजर की पोस्ट है, यहाँ पे आप लोग जैसे कि देख पा रहे हैं भुवनेश्वर लोकेशन के लिए ये निकल के आ चुकी है। उड़ीसा में ये जो है भुवनेश्वर लोकेशन है, आप लोग यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं। आरबीबी पर्सनल बैंकर की पोस्ट है, यहाँ पे आप लोग जैसे देख पा रहे हैं ये भी उड़ीसा के लिए निकल के आ चुकी है। आरबीबी पर्सनल बैंकर की और एक पोस्ट है, ये तमिलनाडु के लिए निकल के आ चुकी है। आरबीबी पर्सनल बैंकर की और एक पोस्ट है, आप लोग यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं ये जो है यहाँ पे कोलकाता वेस्ट बंगाल के लिए निकल के आ चुकी है। अभी यहाँ पे बिजनेस एनालिस्ट की भी पोस्ट है, मुंबई लोकेशन के लिए ये निकल के आ चुकी है। मार्केटिंग सर्विस की पोस्ट है, ये भी यहाँ पे मुंबई लोकेशन के लिए है। और यहाँ पे क्रेडिट मैनेजर की पोस्ट है हैदराबाद लोकेशन के लिए। आरबीबी पीबी टेलर ऑथोराइजर की पोस्ट है, यहाँ पे आप लोग जैसे देख पा रहे हैं ये जो है कर्नाटका के लिए है। सिस्टम एनालिस्ट की पोस्ट है, ये भी यहाँ पे बेंगलुरु कर्नाटका के लिए है। इसके बाद आरबीबी प्रीफर्ड रिलेशनशिप मैनेजर ये नोएडा के लिए निकल के आ चुकी है। और यहाँ पे आरबीबी पीबी टेलर ऑथोराइजर यहाँ पे मरगांव के लिए निकल के आ चुकी है। इसके बाद आप लोग यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं ब्रांच सेल्स मैनेजर की वैकेंसी है, सलीम के लिए निकल के आ चुकी है। यहाँ पे आरबीबी पर्सनल बैंकर की वैकेंसी है, ये नासिक लोकेशन के लिए निकल के आ चुकी है। गाइज यहाँ पे आप लोग जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी की वैकेंसीज आप लोग को देखने को मिल जाएगी अलग अलग लोकेशंस के लिए, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख ही पा रहे हैं। तो यहाँ पे आरबीबी टेलर ऑथोराइजर की वैकेंसी है, बेंगलुरु लोकेशन के लिए निकल के आ चुकी है। आरबीबी प्रीफर्ड रिलेशनशिप मैनेजर की वैकेंसी है, कर्नूल लोकेशन के लिए ये निकल के आ चुकी है। कलेक्शन मैनेजर की वैकेंसी है, बेंगलुरु लोकेशन के लिए है। कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव की भी वैकेंसी है, यहाँ पे आप लोग जैसे कि देख पा रहे हैं जो यहाँ पे मुंबई लोकेशन के लिए निकल के आ चुकी है। सेल्स मैनेजर की वैकेंसी है, जलंधर पंजाब के लिए निकल के आ चुकी है। क्रेडिट मैनेजर की वैकेंसी है, यहाँ पे आप लोग जैसे कि देख पा रहे हैं ये जो है यहाँ पे बेंगलुरु के लिए निकल के आ चुकी है। Sales manager branch P Y M T business आप लोग यहाँ पे जैसे देख पा रहे हैं ये जो है यहाँ पे वाराणसी के लिए निकल के आ चुके हैं। तो गाइस ये सब वैकेंसीज आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगी और भी अन्य बहुत सारी वैकेंसीज है, मैं यहाँ पे आप लोग को ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आप लोग नीचे जाएंगे तो आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगी कौन कौन आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पे ऑल इंडिया के कैंडिडेट यानी कि आप लोग भारतवर्ष के किसी भी राज्य किसी भी जिले से बिलोंग करते हैं आप लोग यहाँ पे बहुत ही आसानी से आवेदन कर पाएंगे। मेल फीमेल महिला पुरुष सभी यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। फ्रेशर्स एक्सपीरियंस, हाँ गाइस अगर आप लोग फ्रेशर्स है तभी भी आप लोग यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे और एक्सपीरियंस पर्सन भी यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। सैलरी या फिर पे स्केल की बात कर ले तो HDFC Bank Recruitment 2022 salary will be according to post qualification, competitive plus benefit और यहाँ पे competitive depend on the experience. So जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे आप लोगों को अपने पोस्ट क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के आधार पे बहुत ही बढ़िया बढ़िया सैलरीज देखने को मिल जाएगी। अभी यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो यहाँ पे दसवीं पास से लेकर डिप्लोमा, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन हर कोई यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। हर किसी के लिए यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी की वैकेंसीज आप लोग को देखने को मिल जाएगी। बस यहाँ पे रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी से पास आउट होना चाहिए। अभी यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं एज लिमिट की। तो मिनिमम जो है अठारह तो होना ही चाहिए और मैक्सिमम यहाँ पे अकॉर्डिंग टू पोस्ट आप लोग को देखने को मिल जाएगी। अलग अलग पदों के लिए अलग अलग एज लिमिट आप लोग को देखने को मिल जाएगी। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आप लोग ये सब देख सकते हैं। सो गाइज अभी यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। तो यहाँ पे एजुकेशन मार्कशीट सर्टिफिकेट चाहिए और यहाँ पे आईडी प्रूफ, फोटोग्राफ, सिग्नेचर ये सब आपके पास होना चाहिए। अभी यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। तो यहाँ पे आप लोग जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे जो है technical interview, aptitude written test और एचआर इंटरव्यू के आधार पे आप लोग को सिलेक्शन दे दिया जाएगा। सो गाइज अभी यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं हाउ टू अप्लाई। हाँ गाइज यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है HDFC Bank में, इसको जानने के लिए आप लोग को अभी से इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखना होगा, क्योंकि जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख ही पा रहे हैं यहाँ पे बहुत सारे स्टेप्स है। हर एक स्टेप को यहाँ पे आप लोग को फॉलो करना होगा, बारीकी से समझना होगा, तभी आप लोग यहाँ पे अच्छी तरह से आवेदन कर पाएंगे। और गाइज अगर आप लोग यहाँ पे अच्छी तरह से आवेदन करते हैं तभी आप लोग को यहाँ पे जॉब पाने के चांसेस जो है बढ़ जाएगी। तो देखिएगा मैं कैसे यहाँ पे आवेदन करता हूँ, बिल्कुल उसी तरीके से ही आवेदन कीजिएगा। तो गाइज आप लोग को यहाँ पे आवेदन करने के लिए कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे गूगल में आ जाना होगा।
अपने मोबाइल फ़ोन में या फिर पीसी में कोई भी एक बढ़िया से वेब ब्राउजर को ओपन करके मैं यहाँ पे आप लोगों को गूगल क्रोम ब्राउजर ही सजेस्ट करूँगा। तो यहाँ पे गूगल में आके आप लोग को टाइप करना होगा J O B job V A double L E Y. आप लोग बस इतना टाइप कर दीजिएगा और यहाँ पे सर्च कर दीजिएगा। जैसे आप लोग सर्च कर देंगे, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं W W W dot jobvalley dot online, ये सबसे ऊपर में आप लोग को देखने को मिल जाएगी। तो गाइस डायरेक्टली आप लोग इसमें यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप लोग इसमें यहाँ पे क्लिक कर देंगे, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जॉब वैली डॉट ऑनलाइन का ऑफिशियल पेज यहाँ पे आप लोग के सामने ओपन होकर आ जाएगा। तो गाइस अभी आप लोग हमें सवाल पूछ सकते हैं कि हमें जॉब वैली के पेज में क्यों आना है। तो गाइस आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जॉब वैली के पेज में आप लोग को हर एक जॉब की डिटेल्स पढ़ने को मिल जाएगी। इसके साथ साथ यहाँ पे आप लोग को डायरेक्ट अप्लाई लिंक भी देखने को मिल जाएगी। मैं अभी आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे जुलाई ट्वेंटी पहले आप लोग डेट को अच्छी तरह से देखिए और यहाँ पे आप लोगों को सबसे ऊपर में देखने को मिल जाएगी HDFC Bank Recruitment 2022 apply online for twelve thousand five hundred fifty one multiple post. तो गाइस ये जो पोस्ट है यहाँ पे सबसे ऊपर में आप लोग को देखने को मिल जाएगी, लेकिन कुछ दिन बाद अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, इस जगह में यह देखने को नहीं मिलती है, तो आप लोग को बस यहाँ पे ऊपर में आना है और यहाँ पे आके आप लोग को लिखना है HDFC Bank Recruitment 2022 लिख के यहाँ पे सर्च करना है। इसके बाद आप लोग को यहाँ पे जुलाई 26 वाला जॉब में ही क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप लोग इसमें यहाँ पे क्लिक कर देंगे, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इस जॉब का पूरा रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आ जाएगा आप लोग के सामने। तो यहाँ पे आप लोग को बस नीचे चले आना है, पहले हर एक चीज को पढ़ लेना है अच्छी तरह से, इसके बाद यहाँ पे नीचे चले आना है। नीचे चले आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगी कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स, जैसे कि apply link, other vacancy details link. तो अप्लाई लिंक क्लिक किया मैं आप लोग यहाँ पे जैसे ही क्लिक कर देंगे, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग के सामने बारह हज़ार पाँच सौ इक्यावन जो है पोस्ट निकल के आ जाएगी। HDFC Bank career, यहाँ पे आप लोग ऊपर में जो है वेब एड्रेस भी देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे हम लोग आपको कभी भी झूठी Jobs नहीं दिखाते हैं, यहाँ पे प्रमाण सहित आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग को हर एक जॉब की डिटेल्स पढ़ने को मिल जाएगी, यहाँ पे आप लोग पढ़ लीजिएगा, अपनी योग्यता के साथ मैच कर लीजिएगा, इसके बाद ही आवेदन कीजिएगा। मैं किसी भी एक जॉब में जस्ट डेमो के लिए आवेदन करके दिखाऊंगा। जैसे मुझे यहाँ पे आरबीबी पर्सनल बैंकर की पोस्ट ये जो चाहिए, ये उड़ीसा में निकल के आ चुकी है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अप्लाई वाला बटन में क्लिक कर दूंगा। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे न्यू यूजर में क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोगों को क्या करना होगा, एक रिज्यूमे अपलोड कर देना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे रिज्यूमे अपलोड कर देंगे, आप लोग के रिज्यूमे को यहाँ पे रिव्यू किया जाएगा, इसके बाद कंप्लीट हो जाएगा, इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे सक्सेसफुली आवेदन हो जाएगा। बस इतना ही स्टेप है गाइस, बस इतना ही कीजिए, इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे बहुत ही आसानी से जॉब मिल जाएगी। तो गाइस जैसे मैंने आप लोगों को पहले वादा किया था कि मैं यहाँ पे आपको पूरा जो है अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ, तो मैंने आप लोगों को यहाँ पे दिखा दिया है। अगर फिर भी यहाँ पे आप लोगों को आवेदन करने में कोई भी दिक्कत आ जाए, कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाए, आप लोग यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर कमेंट्स कर सकते हैं, हम लोग आपकी सहायता जरूर करेंगे। तो चलिए गाइस मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नए बहुत ही बढ़िया जॉब रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और अपना ख्याल रखिएगा जरूर।